Movie start होती है और हमें Dan और उसकी family देखती है इसकी wife का नाम Beth होता है और इसके लड़की होती है जिसका नाम होता है Alan आज राट Dan और Beg ये दोनों party में जाने वाले होती है Dan एक lawyer होता है जो publishing company के लिए काम करता है उनकी legal matters वेगरा वो सब समालता है यह party उनके firm की होती है जो अपने friend से मिलता है तो उनके साथ बाते करने लग जाता है बैट उसकी friend से साथ बात करी होती है Dan जब अपने friend के साथ होता है तो एक लड़ी के पर line मार रहा होता है यह हमारी next man character है जिसका नाम होता है Alex Alex उसके friend को बहुत ही घटिया लोग देती है Dan ने देखकर हसने लग जाता है Alex जब बार पर जाती है तो Dan भी वहा जाता है Dan अमरे friend के साथ था तो Alex ने उसे भी देखा था वो फिर से इसे देखती है तो Dan कहता है नमें कुछ भी बोलने वाला नहीं Alex का लोग बहुत डेंजर था तो ये भी इस परस्ती है Dan कहता है कि अच्छा हुआ कि इतना गुस्सा सब तुने मुझपन नहीं निकाला Alex कहता है तुमारा friend मुझे बार बार तंग कर रहा था Dan कहता है कि वैसा हो गलत आदमी नहीं है ये दोनों इक दुसरे से बात करने लग जाते है और यहां मैं पता चलता है कि Alex भी Dan की कमपनी में काम करती है Dan कहता है कि मैं तो बहुत दिनों से वाह हूँ मैंने कभी तुमें वहाद देखा नहीं Alex कहती है कि अभी तीन-चारी हपते हुए है मैंने अभी-अभी जॉइन किया है Dan की वाइफ बेथ थोड़ी देर में उसे बुलाती है और इसे अब घर जाना होता है इस पार्टी में Dan की बॉस ने उसे बोला होता है कि एक बड़ा ट्रबल हुने आ गया है बेथ और Dan दोनों बेथ के मदर और फादर को देखने के लिए जाने वाले थे और अब यह हो नहीं पाएगा Dan को उसके बॉस की प्रॉलम सौल करनी है इस वज़े से अब उसे यही रुखना पड़ेगा वो अब एक दो दिनों के लिए यहाँ अकेल आई है यह मिटिंग खतम होने के बाद जब वो नीचे आता है तो बारिश गेरे होती है Dan के अमरेला भी टूट जाती है तो Alex उसे देखती है Alex उसके पास जाती है वो इसे चाता वेगरा देती है Dan केता है कि बारिश खतम होने तक क्या हम कॉफी वेगरा पी सकते है यह फिर दोनों एक होटेल में आ जाते है एक दूसरे के अजीब-जीब कैसे से डिसकस करे होते है और खुब हसरे होते है Dan केता है कि मेरे मदर और फादर का डूआस हुआ था तो मेरी मदर मुझे बोली थी कि तुम ही मुझे रिप्रेजेंट करो Dan केता है कि बड़ी मुश्किल से मैंने मदर को कन्विंस किया था कि यह मैं नहीं कर सकता यह दोनों इस बर हसने लग जाते है कि लॉयर बनना यह एक बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी है बहुत सारे चीजें आपको सिक्रेट रगने पड़ती है Alex पुछती है कि क्या तुम सिक्रेट रगते हो यह इससे फ्लट कर रहे होती है Dan केता है कि आज तुम्हारे कोई डेट नहीं है Alex भी कहती है कि मैंने उसे कैंसर कर दी है Dan को यह अच्छा लग रहा होता है Alex भी उससे पुछती है तुम्हारे वाइफ कहा गई है Dan केता है कि दो दिनों तक वो आपस नहीं आने वाली Alice केता है कि तुम्हारे वाइफ बाहर गई है और तुम मेरे साथ लंच कर रहे हो तो Dan वहाँ से निकल जाता है Dan को रात में उसकी वाइफ का कॉल आया था पर इसने वो पिक अप नहीं किया था उपनी वाइफ को फिर से कॉल कर देता है यह दोने एक दुसरे का हाल पुछते है तो इससे वाइफ कहती है कि इसे और एक दिन लगने वाला है इसके जो बेटी है इसने यहाँ रैबिट देखा है तो उसे अब रैबिट भी चाहिए Dan इस पर मना कर रहा होता है इसका बाट Dan उसे गुडबाई कर देता है और यह बेठा हुआ होता है तो इससे एलेक्स का कॉल आता है अलेक्स इस पर चिट गए होती है वो कहती है मुझे बिना बताय ही तुम चले गए Dan कहता है कि मैंने एक नोट छोड़ी थी यह अलेक्स को नहीं मिली होती है वो देखकर वो खोश हो जाती है अलेक्स फिर उसे कहती है कि अगर तुम चाहो तुम यहाँ आज आ सकते हो वो उसके लंच वगरा कुक करने वाली होती है Dan कहता है कि मुझे बहुत सारे काम है Alice कहती है कि काम तुम यहाँ भी कर सकते हो मैं तुमें कोई भी डिस्टर्ब नहीं करूँगे Dan भाहने बना रहा होता है कि उसे डॉक को वेगरा भी बाहर ले कर जाना है पर Alex मान थी नहीं इसके बाद Dan और Alex यह दोनों पार्क में आ चुके है और उसने डॉक भी लाया है यह हमें दिखता है यह दोनों पार्क में घुमते फेते और बहुत मजी करते है Dan भागते भागते गिर गया है वो उसे हार्ट एटाग आ रहा है इसा वो प्रिटेंड करता है Alex बहुत ही डर जाती है Alex को डरता हुआ देखकर वोट जाता है और उस पर हसने लग जाता है Alex फिर कहीती है कि मेरे फादर भी इसी तरह से मरे थे मैं जब साथ साल की थी मेरे आखों के सामनी ऐसा भुआ था Dan कहता है मैं बहुत ही सौरी हूँ अगर मुझे पता होता तो कभी मैं ऐसा जोक नहीं करता Alex फिर उस पर हसने लग जाती है वो कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो अभी भी जिन्दा है और आज सही से रह रहे है Dan को बहुत ही आकवर्ड लगता है इसके बाद हम देखते हैं कि Alex बहुत अच्छा सा खाना वगरा खूप करती है यहाँ पर उन्होंने ओपेरा लगा हुआ होता है Dan के फादर Dan जब बहुत ही छोटा था तब यह ओपेरा देखने के लिए उसे लेकर गए थे Dan कहता है कि इस ओपेरा के लास्ट में उस लेडी को जब उसका लवर छोड़ कर चला जाता है तो यह बहुत ही बुरा होता है वहाँ में रोने ही लग गया था उसे अपने डाड के साथ ओपेरा जाने की यही एक अच्छी में मेरी याद है एलेक्स ने भी यह ओपेरा देखा है और इसे भी यह बहुत पसेन है इन दुनों की जो चॉइस है यह सेम है एलेक्स कहती है कि एसा क्यों होता है जो भी सब इंटरस्टिंग आदमी होते है इन सब की शादी हो चुकियों दिया डियन कहता है कि उनकी शादी हो चुकिया वो रिस्टिक्टेड है इसी वज़े से तुमें वो इंटरस्टिंग लग रहे होंगे एलेक्स कहती है कि कल मुझे बहुत ही मज़ा आया था अगर वो ऐसे ही मिलते रहे तो कितना अच्छा होगा डैन कहता है कि यह सही नहीं होगा इसकी वाइफ अब आ जाएगी और फिर से अलेक्स से कभी मिलने पाएगा अलेक्स कहती है कि मुझे तुम कॉल करना डैन भी उसे वादा करता है जिसके बाद हम देखते हैं कि यह दोनों intimate हो जाते है जब शाम होती है तो डैन यहाँ से जा रहा होता है अलेक्स उसे बुछती है कि क्या तुम यहीं नहीं सोच सकते अलेक्स उस नहीं मुझे घर जाना पड़ेगा उसे और भी कुछ काम होते है एलेक्स उस पर जिर जाती है, बोलती है कि तुम्हारा अब काम हो चुका है, तो डिरेक्ली तुम मुझे छोड़ कर चले जा रहे हो, तुम मुझे ऐसा क्यों ट्रीट कर रहे हो, डैन कहता है कि ये क्या तुम बात कर रहे हो, हम दोनों ने डिसाइड किया था, कि ये सिर्फ ए अपसेट किया होगा, एलेक्स उसे छोट नहीं होती, जब डैन उसके हाथ देखता है, तो इसने अपने नस काट लियुती है, एलेक्स फिर बहुत ही डर जाता है, उसके हाथ पर पानी विगरा लगाता है, उसे मलम पट्टी विगरा करकर देता है, रात बर वो यही रुखता और सुबह होने के बाद उसे कहता है कि ब्लीज तुम डॉक्टर के पास चले जाना इसके बाद यहां से निकल जाता है गर आने के बाद उसकी वाइफ को लगे कि घरी था इस वाज़े से सब बेड वेकरा वो डिस्टब कर देता है फ्रिज में जो सब खाना होता है वो सब कु ज़ता वहा आ रहा है रात में अपनी बेटी के साथ कार्ड सवेकरा प्ले कर रहा होता है उसकी वाइफ उसे कहती है कि कब तुम चलने वाले हो यह दोनों गाव में एक अच्छा सा घर बाहा करने वाले होते है बेड उसे कब से कह रहे होती है कि उसे देखने के लिए आना हुए होती है एलेक्स वाहा कर उसे कहती है मैं बहुत ही सौरी हूँ मेरी वज़े से तुम्हें इतनी सारी तकलीफ लेनी पड़ी है अगर दूसरा कोई होता तो मुझे वही छोड़ कर चला जाता डैन को अप्रेशेट करने के लिए एलेक्स ने दो ऑपेरा के टिकीट लाय हुए होते है वो उसके साथ ऑपेरा जाना चाहती है डैन केता है कि मुझे नहीं लगता कि कोई अच्छा ही डाय है एलेक्स फिर मान जाती है वो कहती है यह तुम्हें आसपास देखती रहूंगे डैन उसे हग करता है और वहाँ से चली जाती है अब नेक्स दिन में हमें द करती है हम फिर से अभी बात में कर सकते है यह की कर वह फोन रख देता है। अपनी सेक्रेटरY को बताता है इक अगर फिर से कॉल है तो अधन अ कॉल उठाना मत रात में डैन अपने फ्रेंड के साथ डीना कर रहा होता है टो उसके गर पर फूल आता है इसकी वायवे क्यों और वहाँ से कोई भी बोलता नहीं डैन समझ जाता है कि एलेक्स ने कॉल किया था रात में घर में फिर से कॉल आता है तो डैन इस बार उठाता है एलेक्स उसे मिलने के लिए बुला रही होती है डैन कहता है कि मैं तुमसे नहीं मिल सकता Alice कहता है कि तुम्हारे वाइफ को सब कुछ बता दूंगी अगर Dan चाहता है कि वो उसे कुछ भी ना बता है तु उसे उसे मिलने के लिए आना पड़ेगा Dan दुसरी दिन जब Alex से मिलने के लिए जाता है तो Dan कहता है कि हमारे वीज जो भी था यह सब खतम हो चुका है तुम्हें क्यों यह बात समझ में नहीं आती Alice कहता है कि तुम मुझसे ऐसा क्यों बरता हो करे हो Dan कहता है कि तुम अजीव बरता हो करे हो तुम्हें डॉक्टर के बास जाना चाहिए Alice कहता है कि मैं तुमसे प्यार करती हो तुम मुझे जानती भी नहीं Alice कहती है कि वो प्रेइइनन्ट है Dan अब सिरियस हो जाता है वो कहता है यह जो सब सिच्वेशन है इसे मैं अब हैंडल कर लूँगा तुम्हें जो सब अबोर्शन के विगर अब ऐसे लगेंगे यह सब मैं तुम्हें दे दूँगा Alice कहती है कि मैं अबोर्शन नहीं करने वाली इसकी एज़ भी अब ज़्यादा हो चुकी है वो इसे मिस कैरेज हुआ था इस बार वो फिर से अबोर्शन करके चांस नहीं देने वाली है डैन केता है कि क्या तुम्हें समझ में आ रहा है कि क्या तुम कह रही हो यह जो डिसीजन है यह पूरे लाइफ के लिए हमारे डिसीजन है Alice कहती है तुम्हारे बच्चे से अगर तुम्हें कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखने तो यह भी ठीक है पर वो यह बच्चा होने देने वाली है डैन अभ यहाँ से चला जाता है डैन को अलेक्स बहुत ही डेंजरस लगती है तो उसके अपार्मेंट में घूश जाता है उसके अपार्मेंट में किसी से आफेर कर रही है या नहीं ये सब चीज़े वो देख रहा होता है या उसे कुछ भी ने मिलता तो अपने friend से वो बात करता है उसके friend से वो पूछ रहा होता है किस तरह की legal trouble में हो है उसका friend उसे कहता है कि अगर उसने कुछ charges वगर अप्रेस किये तो तुम बड़े trouble में आ सकते हो अलेक्स जब डैन के घर पर call लगाती है तो घर का number अब disconnect हो चुका है डैन जब घर पर आता है तो अलेक्स उसके घर पर पोच गई होती है वो beth से बात कर रही होती है तो दोनों अच्छी friends बन जाती है beth अलेक्स को डैन से introduce कराती है यहाँ बातो बातो में इंडारेक्टली अलेक्स फिर से डैन को blackmail करती है कि वो सब कुछ बता सकती है रात में डैन अलेस के घर पर आता है वो बहुत यांग्री होता है वो कहता है कि तुम कर क्या रही हो तुम्हें यह सब अब burn कर देना चाहिए अलेस के थी है कि यह burn नहीं होने वाला तुम्हारा यह बच्चा है तुम्हें इसकी responsibility लेनी पड़ेगी मैं अब तुम्हारी और यह family बन चुकी हो अगर तुम अपनी responsibilities complete नहीं करोगे तुम मुझे और भी steps लेने पड़ेंगे अलेस के रहे हो थी कि मैं तुम्हारी wife को बता दूँगी तब यह Dan उसका गला दबाता है उसे धमकी देता है कि अगर तुम मेरी wife को कोजी बताओगी तुम तुम्हें मार दूँगा अब थोड़े दिन गुजर जाते है और Dan अब अपने नए घर में moving कर रहा है Dan की बच्ची को rabbit चाहिए था तो यह rabbit उसने bike किया है वो उसे वो लेकर जा रहा होता है Dan अपने parking पर आथा है तो Alex ने उसकी गाड़ी पर एसल डाल दिया होता है Dan को अपने कार में एक tape मिलती है यह tape Alex ने रखी हुए होती है यह tape जब Dan लगाता है तो Alex ने बोला होता है कि तुम्हें क्या लगा तुम्हें यह सब कर पाओगे और यहां से चले भी जाओगे यह में नहीं होने दूँगी अब तुम्हें मुझे accept करना पड़ेगा यह साथ ही तुम्हें लाइफ काटनी है यह तुम्हें accept कर लो जो भी सब तुम्हारी responsibilities है यह तुम्हें complete करनी पड़ेगी Dan अपनी कार में अपने नए घर में जा रहा होता है तो Alex भी उसका पीछा करती है वो जहां रह रहा है और उसे मालूम पड़ चुका है Alex जब अपनी बेटी को rabbit वेगरा देता है तो यह सब family बहुत ही खुश है यह सब Alex देख रही होती है Dan फिर हमें कहता है कि वो पुलिस के पास आ चुका है अगर हम फिर से कुछ action लेंगे तो यह फिर से वापस आ सकता है कुछ भी गलत हो सकता है उनके पास इतने अच्छे evidence वेगरा भी नहीं है कि वो Alex को arrest कर सके Dan कहता है कि अब मैं क्या कर सकता हूँ यह थे हैं कि अगर वो crime कर रही है तो इसमें अगर तुम उसे पकड़ लोगे तो हम उसे arrest कर सकते है Dan फिर वहाँ से चला जाता है Dan अपने family के पास उसके parent के पास आता है Dan की बेटी का play होने वाला होता है तो अच्छे से line सो हिरा बोल रही हुती है Dan अपने family के साथ बहुत ही खुश होता है जब इस सब घर पर वापस आते है तो बेट कीचन में जाकर जब देखती है तो वहाँ एक बड़ा सा pot होता है इसने pot नहीं रखा था जब इसे खोल कर देखती है तो इसमें rabbit मरा होता है यह देखकर यह बहुत ही चिला थी है इसकी बेटी को भी इसका rabbit कहीं भी नहीं मिलता बेट अपनी बेटी को सुलाती है और डैन के पास आ जाती है वो डैन को कहती है कि है पुलिस को कॉल करना चाहिए डैन कहता है कि अभी नहीं मुझे तुमसे कुछ बात करनी है डैन केता है कि क्या तुम्हें वो ओरत याद है जो मारे घर पर आई थी बैट समझ जाती है कि इसका उसके साथ अफेज चल रहा था डैन उसे सोरी वेगरा कहता है वो उसे पुछती है कि क्या तुम उसके पैर में हो डैन कहता है कि नहीं यह सिर्व एक रात की बात थी बेट एंग्री हो जाती है और रने भी लग जाती है कहती है कि ऐसा कैसे तुम कह सकते हो डैन उसे कहते है कि इस घर में रहना अब सेफ नहीं है तुम थोड़े दिनों के लिए अपने पैरंस के हाँ चरी जाओ डैन रात में एलेक्स को कॉल करता है उसे कहते है कि मैंने अपनी वाइफ को सब कुछ बता दिया है अब तुम मुझे कंट्रोल नहीं कर सकती है एक दिन बेट अपनी बेटी को स्कूल से लेने के लिए जाती है तो उसकी बेटी उसे कही भी नहीं मिलती है वहां कि एक लेडी से जब वो पूछती है तो गही थी कि मुझे लगा कि तुम अपनी बेटी को लेकर चली गई होगी यानि कि इसकी बेटी एलेक्स के साथ गई होती है एलेक्स दैन की बेटी को रोलर कोस्टर वेकर सब जगा लेकर जाती है बेट अब बहुत दिस्टाब होचुकी है और अपनी बेटी को हर जगा सिटी में ढूंड रही होती है तभी इसका एक्सिटन गार चली होती है